हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं मैं अपने YouTube channel BSc pro classes में। दोस्तों जैसे कि आपने कहा था, आपकी डिमांड चल रही थी कि सर realanalysis को स्टार्ट कर दी जाए, तो हमने realanalysis को स्टार्ट कर दिया है। और जो यूनिट बच रही थी अपनी, आ, वैसे तो यूनिट नंबर फर्स्ट भी बच रही है, लेकिन फोर्थ यूनिट करवा रहा हूँ मैं, यानी चार यूनिट अपनी रियल में हो जाएंगे तो बहुत हो जाएंगी। तो आज अपन स्टार्ट करेंगे यूनिट नंबर फोर्थ रीमान समाकलन, रीमान इंटीग्रेशन। ठीक है, तो सभी जल्दी जल्दी वीडियो को शेयर कर दीजिए और टेलीग्राम पे भी मैंने शेयर कर दिया है। और टेलीग्राम पे मैंने पोल डाला था कि कितने बच्चे रियल की लाइव क्लास लेंगे, तो तीस एक बच्चों का आया था कि सर हम रियल की लाइव क्लास लेंगे आठ बजे सुबह। तो भैया तीस तो कम से कम आओ, और तीस को देख के तीस और आ जाएंगे। तो इसलिए आप सभी जिन्होंने कहा था तो वो ज़रूर लाइव क्लास लें। और आप सभी का फ़र्ज़ बनता है कि रियल की जो क्लास है उनको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, क्योंकि अपने सबसे ज़्यादा व्यूज़ आए हैं चैनल पर वो रियल की क्लासों पर आए हैं। इसलिए क्या है, रियल की क्लासों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया जाए, क्योंकि अपन कंटेंट इस प्रकार देंगे, क्योंकि सबसे डिफ़िकल्ट पेपर पड़ता है realanalysis, लेकिन अपने इसको इस प्रकार पढ़ाएंगे कि आपको अल्टीमेट मज़ा आएगा। ठीक है, तो जल्दी शेयर कर दीजिए, बस आपका काम यही है, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। और आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं फिर। लेकिन आज की क्लास को स्टार्ट करने से पहले अपन एक मोटिवेशन कोड ले लेते हैं। तो मोटिवेशन कोड क्या कहता है, ध्यान से सुनना सभी, सभी लाइव कनेक्ट हो जाइए जल्दी जल्दी। और मैं पहले बोल रहा हूँ आठ बजे से पहले पहले कनेक्ट हो जाया करो, क्योंकि फिक्स आठ बजे आपके पास सभी के पास नोटिफिकेशन चल जाता है। और कईयों ने क्या करा, नोटिफिकेशन, मेरे पास एक दो कमेंट आते सर मुझे पता ही नहीं चलता कि आपकी क्लास कब होती है। तो भैया नोटिफिकेशन चालू रखा करो उसका, किसका, चैनल का नोटिफिकेशन, जो बेल आइकन आता है उसको चालू कर रखा करो, जिससे कि आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। टेलीग्राम पे डालने की ज़रूरत नहीं है, सभी के पास नोटिफिकेशन आता है दो बार, एक तो साढ़े सात बजे और एक आता है फिक्स आठ बजे। तो उस टाइम पे भी ज्वाइन कर लिया करो हैंड टू हैंड। आप सभी को ध्यान होना चाहिए कि आठ बजे अपनी क्लास लगती है, तो आपको पेन कॉपी लेकर आठ बजे बैठ जाना चाहिए सही जगह पर। ठीक है, तो आज के मोटिवेशन कोड के साथ में अपन क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो मोटिवेशन कोड क्या कहता है कि संघर्ष के मार्ग पर, संघर्ष के मार्ग पर जो वीर चलता है वो ही इस संसार को बदलता है। जिसने अंधकार, मुसीबत और खुद से जंग जीती, क्या कहा कि जिसने अंधकार, मुसीबत और खुद से जंग जीती, सूर्य बनकर वही निकलता है। तो इससे क्या तात्पर्य है, इस मोटिवेशन कोड से तात्पर्य यही है कि आपको अंधकार, मुसीबत और खुद से जंग पहले जीतनी पड़ेगी, उसके बाद में जाके फिर आप सूर्य बनकर या एक सक्सेसफुल आदमी बनकर निकलोगे। तो इसलिए अपनी जो मेहनत है उसको बरकरार रखिए और पढ़ते रहिए मन लगाकर।
तो चलिए मेरे हिसाब से सभी कनेक्ट हो गए होंगे और सभी को गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। जो भी बच्चा बोल रहा है सर गुड मॉर्निंग, तो सभी को गुड मॉर्निंग है और सभी लाइव कनेक्ट हो गए होंगे। अब चलते हैं क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो मेरे हिसाब से जो बच्चे चाहते हैं कि हम सर यूनिट नंबर फोर्थ को साथ साथ पढ़ें, तो मैंने नोट्स टेलीग्राम पर डाल दिए हैं। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको, वहाँ से आप ज्वाइन कर लीजिए टेलीग्राम को। और नोट्स मैंने ऑलरेडी डाल दिए हैं, तो क्या करें, साथ के साथ नोट्स भी तैयार कर सकता है। तो यूनिट नंबर फोर्थ का नाम है रीमान इंटीग्रेशन, ठीक है। तो सबसे पहले तो क्या है कि मैं आपके दिमाग से एक चीज़ को निकाल देता हूँ कि रीमान समाकलन है। तो अधिकांश बच्चे तो क्या है कि उनको कुछ पता नहीं है भी यूनिट के बारे में, कैसे क्या यूनिट है। तो वो क्या सोच रहे हैं, वो सोच रहे हैं कि इसमें समाकलन होगा, जैसा अपन ने फर्स्ट ईयर में पढ़ा, ट्वेल्थ में पढ़ा, वैसे समाकलन होगा और काफ़ी ईजी होगा, उनको अपन आसान से कर लेंगे। लेकिन सबसे पहला जो डाउट है आप सभी के मन में कि रीमान समाकलन है, ये वो समाकलन नहीं है जो अपने फर्स्ट ईयर में पढ़ा था, ट्वेल्थ में पढ़ा था। एक परसेंट भी काम नहीं आएगा जो अपन ने पहले पढ़ रखा है। आगे बात समझ में। तो पहला क्वेश्चन आप सभी के मन में से क्लियर हो जाना चाहिए कि रीमान समाकलन वो समाकलन नहीं है जो अपने ट्वेल्थ और फर्स्ट ईयर में पढ़ा था। तो मैं आपको बता दूं थोड़ा सा कि जो अपन ने ट्वेल्थ क्लास में पढ़ा था, ट्वेल्थ और फर्स्ट ईयर की मैं बात करता हूँ, तो वहाँ पे अपन ने जो समाकलन पढ़े थे उनमें अपन ने क्या करा था, उनमें आपने देखा हो तो ग्राफ बनाया था। मतलब जिस प्रकार इसे ये ग्राफ बनाया, ग्राफ बनाकर अपन ने देखा कि जैसे ये इसकी लोअर लिमिट हो गई, ये इसकी अपर लिमिट हो गई, ठीक है। इस प्रकार ये लोअर लिमिट, इसकी अपर लिमिट। अपन ने क्या करा था कि डायग्राम के माध्यम से ज्यामिति के हिसाब से अपन ने जो समाकलन है उनकी क्या लिमिट को फाइंड किया था, सीमा को निकाला था। और अपन ने क्या करा फिर उसके बाद में अपन ने उस लिमिट को समाकलन में रखा और अपने पास वैल्यू आ गई। बात क्लियर। तो ये क्या है, एक ज्यामितीय, अपन इसको रूप कह सकते हैं, क्या कह सकते हैं, ज्यामितीय रूप। तो ज्यामितीय रूप तो फर्स्ट ईयर में अपन ने पढ़ लिया और ट्वेल्थ क्लास में अपन ने पढ़ लिया, लेकिन अब यहाँ पे सेकेंड ईयर में अपन पढ़ेंगे रीमान समाकलन। तो ये क्या चक्कर है, तो क्या हुआ कि कुछ समाकलन, जैसे मैं बात करता हूँ, जैसे ये तो अपना हो गया कंप्लीट, उसके अलावा जब अपन सेकेंड ईयर में आते हैं तो अपन पढ़ते हैं रीमान समाकलन। तो ये क्या चक्कर है, तो क्या हुआ कि कुछ समाकलन ऐसे थे जिनका हल ज्यामितीय विधि से पॉसिबल नहीं हुआ। तो, तो क्या हुआ फिर उसके बाद में रीमान नाम का साइंटिस्ट आया, उसने क्या है कि अपना खुद का ही एक रीमान समाकलन दे दिया, ठीक है। इसने इसका फॉर्मूला प्रदान किया, जो भी काम किया अपन इस चैप्टर में पढ़ेंगे। लेकिन इन्होंने क्या करा, इन्होंने ये किया कि जो अपने समाकलन थे उनको क्या करा इन्होंने, इन्होंने ज्यामितीय को तो बंद कर दिया, मतलब इन्होंने ज्यामितीय को यूज नहीं करा, इन्होंने क्या करा, बीजगणित को यूज करा।
मतलब हमारे पास में जो एक्स वाई जेड हैं एल्जेब्रिक फॉर्म है, उसको यूज किया समाकलन को सोल्व करने के लिए, समाकलन को हल करने के लिए, समाकलन को हल करने के लिए। तो भैया पहला क्वेश्चन है, सभी के मन में रहता है ये कि सर रीमान इंटीग्रेशन है, रीमान समाकलन है, ट्वेल्थ क्लास का होगा, कोई दिक्कत नहीं है, आंख बंद करके अपन इसको पढ़ सकते हैं। लेकिन भैया एक बात मैं आपको बता दूं, कोई दिक्कत नहीं आएगी इसमें, बिल्कुल। इसमें थ्योरम्स हैं बहुत कम हैं, जिस प्रकार अपने सेकंड यूनिट में थ्योरम पढ़ी थी वो तो बहुत ही ज़्यादा थी, लेकिन इसके अंतर्गत अपन बात करें तो थ्योरम्स हैं बहुत ही ज़्यादा कम हैं हैं हालांकि थ्योरम है, रियल पढ़ रहे हो तो थ्योरम तो पढ़नी पड़ेगी, लेकिन बहुत कम है। तो मेरे हिसाब से पहला क्वेश्चन आपके मन में जो ये था डाउट क्लियर हो जाना चाहिए, ठीक है। तो अपन क्या पढ़ेंगे, जो सेकंड अपन सेकंड ईयर में पढ़ते हैं तो यहाँ पे जो समाकलन होंगे अपन उनको एल्जेब्रिक फॉर्म में बीजगणितीय फॉर्मूलों के आधार पर, क्या है कि जो रीमान भाई साहब है इनने क्या करा, समाकलन को सोल्व करने के लिए बीजगणितीय फॉर्मूलों का इस्तेमाल किया। तो उसी के आधार पर अपन क्या करेंगे, बीजगणितीय समा मतलब समाकलनों को बीजगणित के आधार पर सोल्व करेंगे। तो पहला क्वेश्चन क्लियर। अब चलते हैं अपने चैप्टर के टॉपिक पर। चैप्टर का एक टॉपिक ले लेते हैं और उस चैप्टर का टॉपिक को स्टार्ट कर देते हैं आज की क्लास में। और आज की क्लास है, मैं आप सभी को बता दूं कि ज़्यादा बड़ी नहीं लेंगे क्योंकि पहली क्लास है और पहली क्लास में अगर आपको ज़्यादा पढ़ा दिया जाएगा तो फिर आप डर जाओगे। इसलिए क्या है कि आपको थोड़ा सा धीरे धीरे पढ़ाएंगे और इस प्रकार पढ़ाएंगे कि आपको सारी चीज़ें यहीं पे क्लियर हो जाएं, ठीक है, आपको घर जाके पढ़ने की आवश्यकता ही नहीं पड़े। तो पहला टॉपिक है अपना यहाँ पे संवृत अंतराल, संवृत अंतराल का विभाजन, अंतराल का विभाजन। अब संवृत अंतराल मतलब क्लोज इंटरवल, ठीक है, क्लोज इंटरवल का विभाजन। तो यहाँ पे अपन बात करते हैं संवृत अंतराल का विभाजन, पहला टॉपिक है अपना इस चैप्टर का। और मैं आपको बता दूं कि दो तीन चार दिन की जो क्लास रहेगी उसमें अपन जो चैप्टर का बेसिक है वो पढ़ते चलेंगे, उसके बाद में अपन धीरे धीरे क्वेश्चंस भी थ्योरम्स भी अपन करते चलेंगे। तो इसलिए क्या है, स्टार्टिंग में अपन को थोड़ा सा बेस बनाना पड़ेगा चैप्टर का, चैप्टर का बेस बनाना पड़ेगा, जिससे कि अपन को थोड़ा सा लगे हाँ भाई अपन को शुरू में आता है, ये चीज़ें अपन ने पढ़ रखी हैं, तो फिर आगे क्वेश्चन सोल्व करने में अपन को बहुत ही ज़्यादा आसानी रहने वाली है, ठीक है। ठीक है, तो संवृत अंतराल जैसे मैं यहाँ पे लिखता हूँ एक interval I is equal to, I is equal to close interval A B, A comma B और ब्रैकेट बंद। तो यहाँ पे हमारे पास में जो आई क्या है, एक इंटरवल है, ठीक है, और कौन सा इंटरवल है, ए बी। और यहाँ पे जैसे अपन एक फंक्शन मान लेते हैं कोई भी जिसको अपन फाइंड करेंगे वो क्या है, कॉन्टिन्यूअस है, सतत है।
अब क्या है कि जो नई नई चीज़ें आती हैं ना, अब जैसे अधिकांश बच्चों को यहाँ पे डाउट आता है कि सर ये कहाँ से आया, ये कहाँ से आया, तो जब चैप्टर स्टार्ट होता है, कोई सब चैप्टर ले लीजिए आप, चाहे रीमा उसमें आप रियल में ले लीजिए, चाहे न्यूमेरिकल में ले लीजिए, चाहे डिफरेंशियल में, तो फिर क्या है कि आपको चीज़ों को थोड़ा बहुत सीखना पड़ता है सबसे पहले तो। जैसे पहला लेक्चर है तो पहले लेक्चर को आपको दो बार देखना पड़ सकता है, क्योंकि चैप्टर का बेसिक बना रहे हैं अपन स्टार्टिंग में, क्योंकि अपन ने पहले चीज़ें कभी नहीं पढ़ी, तो ये चीज़ें अपन को एक्सेप्ट करनी पड़ेगी, अपन को अपनानी पड़ेगी, तभी जाके फिर अपन को थोड़ा सा समझ में आएगा। ठीक है, हालांकि मैं आपको एग्जाम्पल के माध्यम से इस प्रकार क्लियर करूँगा कि आपको अल्टीमेट समझ में आएगा। ठीक है, तो बने रहिए, कमेंट भी करते रहिए, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा। ठीक है, तो अब यहाँ पे मैंने क्या कहा आपसे कि एफ एक्स कोई फलन है, ये क्या है, कंटिन्यूअस है, सतत है। चलो ठीक है, मान लिया आपके दो सा-, आपके सामने दो मैंने एग्जाम्पल दे दिए और मैंने कहा कि आई क्या है हमारे पास में, इंटरवल है, और ए बी क्या है उसके मतलब टर्म्स हैं कि ए से कोई इंटरवल स्टार्ट होता है और बी पे ख़त्म होता है, ये अपन ने बात बताई। और कोई फंक्शन हमारे पास में एफ एक्स है, वो क्या है, सतत है, कंटिन्यूअस है। आगे बात समझ में। तो अब आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ मैं, अल्टीमेट एग्जाम्पल देते हैं, उसके बाद में अपन इसके बेसिक को समझेंगे और इसका फॉर्मूला अपन आज सीखने वाले हैं। ठीक है, तो सभी आइए एग्जाम्पल लेते हैं अपन एक शानदार सा। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ मैं एग्जाम्पल, इस एग्जाम्पल को माइंड में रखना, ये चीज़ आपके अल्टीमेट क्लियर हो जाएगी। तो जैसे मान लीजिए एक हाईवे बन रहा है जयपुर टू दिल्ली, ये यहाँ पे बात करते हैं, ये अपना एक हाईवे है, शायद दिख रहा होगा आप सभी को, दिख रहा है बिल्कुल, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये हमारे पास में क्या है, ये हमारे पास में क्या है, जयपुर। दूसरे पेन से लिख देते हैं, आपको अल्टीमेट समझ में आना चाहिए बस। ठीक है, ये क्या है हमारे पास में, जयपुर है, और ये हमारे पास में क्या है, दिल्ली है। अब क्या है कि भैया यहाँ पे हाईवे बन रहा है दोनों के बीच में। अब हाईवे बन रहा है तो जो इनका मालिक है, जिस मतलब जिन्होंने इसका वो लिया है, टारगेट किया अपन को जयपुर से दिल्ली तक हाईवे बनाना है। तो आगे से ऑर्डर आया है कि भैया जो जयपुर से दिल्ली हाईवे बन रहा है वो जल्दी से जल्दी बनना चाहिए, फटाफट, इसमें ज़्यादा मतलब जितना कम हो सकता है उतना टाइम लगना चाहिए। तो इन्होंने कहा चलो ठीक है भैया, हम कोशिश करेंगे जितना कम समय हो सकता है। तो फिर यहाँ पे जो इंजीनियर्स काम कर रहे हैं उन्होंने क्या किया, मतलब जो इनका हेड है उसने क्या किया कि भैया अगर एक टीम, जैसे जयपुर से कोई टीम, आ, रोड बनाना चालू करती है यहाँ से, तो उसको यहाँ से लेकर यहाँ तक पहुँचने में तो काफ़ी टाइम लगेगा, अकेली टीम अगर काम करेगी तो।
तो इसने क्या किया, इसने जयपुर से दिल्ली के बीच में मतलब इन्होंने क्या करा कि इन्होंने पार्ट्स कर दिए, जैसे कि ये ऐसे इस प्रकार पार्ट्स कर दिए और उन्होंने क्या कहा, ये पार्ट्स डिवाइड कर दिए। उन्होंने कहा कि ये मैंने पार्ट्स डिवाइड कर दिए हैं, तो जो ये वाला पार्ट है वो जैसे मान लो कि ए कंपनी तैयार, मतलब ये कंपनी तैयार करेगी और बी है वो दूसरी कंपनी, और ये वाला पार्ट सी कंपनी, ये वाला पार्ट डी कंपनी, ये वाला काम ई कंपनी। तो इस प्रकार इन्होंने क्या करा कि ए बी सी डी जो कंपनियां हैं उनमें डिवाइड कर दिया और कहा कि आप जल्दी से जल्दी जितना हो सकता है आप जयपुर से लेकर यहाँ तक का जो पार्ट है उसको जल्दी जल्दी तैयार करिए, क्योंकि हमें जो रोड है वो जल्दी तैयार करना है। ठीक है, तो यहाँ से जैसे मान लीजिए स्टार्ट हुआ तो फिर यहाँ से ए का काम ख़त्म, लेकिन बी का काम स्टार्ट होगा कहाँ से होगा, बी का काम यहीं से स्टार्ट होगा, क्योंकि भाई देखो रोड है, अगर अपन बात करते हैं रोड होता है वो कैसा होता है, बिल्कुल जुड़ा हुआ तो होता है, बीच में से टूटा हुआ थोड़ी होता है। इसी प्रकार जैसे यहाँ पे बी से स्टार्ट होगा उसी प्रकार बी का यहाँ से ख़त्म, सी का यहाँ से स्टार्ट। तो मैंने आपको अभी यहाँ पे बताया कि फंक्शन है वो कैसा होगा, सतत होगा। तो वही यहीं से तो बता रहा था मैं आपको कि देखो जैसे ये अपन को रोड बना रहा है, अब जैसे जयपुर से रोड बनना स्टार्ट हुआ और दिल्ली तक, तो एक बात मुझे बताइए, जो फंक्शन है अगर बीच में से ब्रेक हो गया, रोड है जो अपना बन रहा है वो अगर बीच में से टूटा हो गया तो उसका मतलब क्या हुआ, फिर उस हाईवे का मतलब क्या हुआ। तो इसलिए क्या है कि रोड है वो कंटिन्यूसली दिल्ली तक जाएगा, यानी कि बीच में कहीं पे भी कोई ब्रेक नहीं होगा, टूटा हुआ नहीं होगा। ठीक है, तो बस इसी से आपको एग्जाम्पल के माध्यम से मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि जो फंक्शन होगा वो कैसा होगा, कंटिन्यूस होगा, सतत होगा। तो मेरे हिसाब से ये चीज़ आपके दिमाग में कम्प्लीटली क्लियर हो जानी चाहिए इस एग्जाम्पल के माध्यम से। अब क्या करते हैं, इस एग्जाम्पल को अपन आ, जो अपना एल्जेब्रिक फॉर्म है, बीजगणितीय रूप है, उसको दे देते हैं। इसी डायग्राम को देखना ध्यान से। अब जैसे मैंने यहाँ पे यही वापस डायग्राम बनाया है, ये देखना, ये अपन ने क्या बनाया, एक डायग्राम बनाया यहाँ पे, ठीक है। और मैंने कहा आपसे कि हमारे पास में जो इंटरवल आई है उसका जो फर्स्ट टर्म है वो क्या है हमारे पास में, वो है ए। तो यहाँ पे मैंने क्या करा, इसको ए नाम दे दिया, और जो लास्ट का टर्म है वो क्या है हमारे पास में, बी है, ठीक है। लेकिन मैंने क्या करा कि यहाँ पे जो हमारे पास फर्स्ट टर्म है मैंने उसको नाम दे दिया एक्स नॉट। ध्यान से सुनना ये क्यों दिया है अभी मैं आपको बताता हूँ। उसके बाद मैंने क्या है कि इसको इंटरवल में डिवाइड किया इस प्रकार, देखो यहाँ पे मैंने डिवाइड कर दिया। तो इसको थोड़ा सा ध्यान समझना इंटरवल को, तो मैंने इनको डिवाइड कर दिया, ठीक है। इंटरवल पर थोड़ा सा फोकस करना क्योंकि कैसे किस प्रकार मैं लिख रहा हूँ। तो मैंने इसको नाम दे दिया एक्स नॉट, ठीक है। उसके बाद में ये जो सेकंड वाला है इसको मैंने नाम दे दिया, क्या नाम दे दिया, एक्स वन।
एक्स वन, थर्ड वाले को नाम दे दिया मैंने एक्स टू, ठीक है। और इसी प्रकार आगे चलेंगे अपन तो इस प्रकार अपन आगे रख देंगे एक्स थ्री, और फिर आगे चलेंगे तो हमारे पास में क्या आ जाएगा, देखो एक्स आर माइनस का वन, और यहाँ पे क्या आ जाएगा एक्स आर. आगे बात समझ में। और जैसे अपन आगे चलेंगे तो यहाँ पे एक्स एन माइनस का वन लिख दें तो ये जो लास्ट का टर्म होगा वो क्या होगा, एक्स एन। अब कई बच्चों के समझ में यहाँ पे नहीं आया होगा कैसे, अपन ने क्या करा, कुछ नहीं किया। जिस प्रकार ये एग्जाम्पल मैंने आपको समझाया उसी प्रकार क्या समझा रहा हूँ मैं आपको कि ए और बी इंटरवल है। जिस प्रकार जयपुर और दिल्ली हाईवे अपन बना रहे थे उसी प्रकार अपन ने क्या करा, ए और बी इंटरवल को लिया। उसमें क्या करा, जिस प्रकार मैंने अलग अलग कंपनियों में डिवाइड की थी कि भाई आप ये कंपनी यहाँ का रोड बनाएगी, उसी प्रकार क्या है कि बीच में मैंने डिवाइड कर दिए इंटरवल को, मतलब बिल्कुल समान दूरी पर हैं ये। अगर आप, हालांकि आपको डायग्राम में समान दूरी पर नहीं दिख रहे होंगे, लेकिन बिल्कुल एकदम बीच की दूरी है वो कितनी है हमारे पास में, जैसे यहाँ पे हमारे पास में बीच की दूरी एच है, तो मैं इसको लिखता हूँ बाकायदा यहाँ पे, तो बीच की दूरी अगर एच है तो यहाँ पे भी एच है, यहाँ पे भी एच है, मतलब सब जगह क्या है एच है, मतलब समान दूरी है ये, ठीक है, बिल्कुल इक्वल। अब यहाँ पे मैं बात करता हूँ, जैसे कि अब यहाँ पे बात करें X one, X one, X two, X three, इस प्रकार यहाँ पे वैल्यू अपन चल रही है, कोई दिक्कत। अब यहाँ पे थोड़ा सा आपको समझना पड़ेगा कैसे, थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा इस प्रकार। तो यहाँ पे जो अपन ने ए से बी कर मैंने ये जो इंटरवल में इनको तोड़ा है, तो अपन इसको किस प्रकार लिख सकते हैं, देखो ध्यान से देखना एक बार। जैसे अपने पास ये टर्म्स हैं, स्टार्ट कहाँ से हुई, एक्स नोट से, तो मैंने लिखा एक्स नोट से ये स्टार्ट होती है यहाँ से, तो एक्स नोट बराबर क्या है हमारे पास में ए वन है कि नहीं है, मतलब इसको आप ए वन नाम दे सकते हो, ए वन, ठीक है। उसके बाद में अपन चलता है, जैसे कि यहाँ पे एक्स वन आ गया हमारे पास में, एक्स वन आ गया, उसके बाद में अपन एक्स टू आ गया, उसके बाद में हमारे पास में एक्स थ्री आ गया, डॉट डॉट आगे चलते हैं हमारे पास में, तो कहाँ अपन पहुँच गए एक्स आर माइनस का वन, और आगे चले तो एक्स are तक, फिर आगे चले तो हमारे पास में कहाँ पहुँचे एक्स एन माइनस का वन, आगे चले तो पहुँच गए एक्स एन, जहाँ पे एक्स एन बराबर क्या है हमारे पास में बी है। तो ये क्या लिखा मैंने, सभी समझेंगे और मैं एक बार वापस रिवाइज कर दूंगा, टेंशन ना लीजिए। लेकिन आज की क्लास को आपके माइंड में इस प्रकार फिट करेंगे कि आपको दोबारा पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो थोड़ा सा समझने की कोशिश करें। तो मैंने क्या कहा, कुछ नहीं है, ए से बी अंतराल को मैंने डिवाइड किया इन पार्ट्स में, तो मैंने उनको यहाँ पे लिख दिया। अब क्या करूँगा मैं, अब सुनना ध्यान से, अब क्या करूँगा मैं इनको, जैसे कि अपने पास इंटरवल आई था, यानी कि अपने पास जो एक बड़ा इंटरवल था आई, आपको दिख रहा है, आई बराबर क्या है, क्लोज इंटरवल ए से बी, यानी कि ये इसके अंतर्गत पूरे टर्म्स आ गई है, अंदर वाली भी आ गए, बाहर वाली भी आ गई, ठीक है। लेकिन मैं क्या करूँगा, इन सबको छोटे छोटे इंटरवल में डिवाइड करूँगा। जिस प्रकार ए कंपनी है यहाँ से लेकर यहाँ तक का काम कर रही है, उसी प्रकार मैं यहाँ पे डिवाइड करूँगा कि यहाँ से लेकर यहाँ तक कित कौन सा इंटरवल है, यहाँ से लेकर कौन सा अंतराल है, यहाँ से लेकर कौन सा, तो उस प्रकार देखना ध्यान से। अब अब जैसे मान लो यहाँ पे मैं बात करता हूँ कि ए से लेकर यहाँ पे तक, यहाँ तक मैं बात करूँ, इस यहाँ तक, तो मैं इसको नाम दे सकता हूँ I one. मैं इसको क्या नाम दे सकता हूँ, I one नाम दे सकता हूँ। और I one interval का जो मान होगा वो क्या होगा, जैसे कि अपन यहाँ पे ए वन से चल रहा है तो एक्स वन, तो इसका I one interval का जो मान हो गया वो कितना हो गया हमारे पास में, is equal to में हो गया A one comma X one, ठीक है। उसी प्रकार जैसे अब मैं बात करता हूँ सेकंड इंटरवल की, जैसे मैं यहाँ पे सेकंड इंटरवल की बात करूँ तो भैया जो रोड चालू होगा वो बिल्कुल यहीं से चालू होगा, वापस टच से स्टार्ट होगा। तो जो आई टू का नाम मैं देता हूँ यहाँ पे, तो आई टू आएगा, वो आई टू का जो मान होगा वो होगा X one comma X two. क्या इस बात से आप सहमत हो? और यहाँ पे देखो क्लोज इंटरवल ही आपको लगाना है, यहाँ पे छोटा ब्रैकेट का यूज नहीं करना है। और छोटा और बड़ा ब्रैकेट का जो मतलब है आप सभी को डेफिनेटली आता होगा, क्योंकि अगर आपने मेरे से realanalysis पढ़ी होगी तो मैंने आपको शानदार तरीके से समझाया था कि छोटा ब्रैकेट और बड़ा ब्रैकेट का क्या तात्पर्य है। तो मैं बड़ा ब्रैकेट लगाऊंगा क्यों, अब कईयों को समझ में नहीं आया तो मैं बता देता हूँ कि बड़ा ब्रैकेट तब लगाते हैं जब अपन को जैसे एक्स वन से स्टार्ट किया और एक्स मतलब ए वन से स्टार्ट किया एक्स वन तक, तो मुझे यदि ए वन और एक्स वन को इंक्लूड करना है तो मुझे यहाँ पे बड़ा ब्रैकेट लगाना पड़ेगा, यानी क्लोज इंटरवल की बात अपन कर रहे हैं। अगर ओपन इंटरवल यानी छोटा ब्रैकेट लगाते हैं तो उसका मतलब क्या हुआ कि ए वन को भी शामिल नहीं किया, एक्स वन को शामिल नहीं किया, इसके बीच में जो सारे टर्म्स है उनको शामिल किया। ये तात्पर्य होता है क्लोज इंटरवल और ओपन इंटरवल का, ठीक है। तो बस यही था और ज़्यादा कुछ बड़ा काम नहीं किया अपन ने। तो मैंने क्या करा कि जो हमने यहाँ पे पार्ट्स में इनको डिवाइड कर रखा है उनको मैंने क्या नाम दे दिया, अब यहाँ पे स्पेशल नाम दे देता हूँ। जैसे मान लें अब यहाँ पे ए वन और एक्स वन है तो मैंने इसको क्या नाम दे दिया, I one, बिल्कुल सही है। तो यानी कि I one का जो मान आ गया वो हमारे पास में कितना आ गया, ए मतलब क्लोज इंटरवल की बात कर रहे हैं, ए वन और एक्स वन आ गया, ठीक है। उसके बाद में मैं इसी प्रकार यहाँ पे आई टू का मान लिख देता हूँ, तो आई टू का मान कितना होगा, आई टू का जो मान होगा वो होगा X one comma X two और क्लोज इंटरवल होगा। उसी प्रकार अपन यहाँ पे देखो एक्स टू और एक्स थ्री की बात करते हैं तो हमारे पास में जो इंटरवल होगा वो होगा I three. मेरे हिसाब से आप सभी को दिख रहा होगा। तो I three is equal to क्या होगा, I three is equal to हमारे पास में है X two comma X three, लेकिन अपनी जो यूनिट टिकी हुई है ना वो यहाँ पे टिकी हुई है इन दोनों के ऊपर, देखना ध्यान से, एक्स आर और एक्स आर माइनस का वन और एक्स आर पर, इसी के ऊपर टिकी हुई है बस। लेकिन देखो यार यहाँ तक पहुँचने के लिए अपन को यहाँ से स्टार्ट करना पड़ेगा, नहीं करना पड़ेगा भाई, अपन को पूरी बिल्डिंग खड़ी करनी पड़ेगी, चौथे मंजिल पे जाना है तो स्टार्टिंग में दो मंजिल तीन मंजिल बनानी पड़ेगी तभी तो फोर्थ पहुँचेंगे। तो इसीलिए अपन ने पहले इनको समझा, उसके बाद में ये टर्म सीखेंगे। अब यहाँ पे मैं लिख देता हूँ अगर, तो यहाँ पे जो ये इंटरवल है वो कौन सा है, I R one interval. कौन सा है, I R one interval, ठीक है। इसका मान कितना है भैया I R interval का, तो यहाँ पे क्लोज इंटरवल आएगा एक्स आर माइनस का वन और कोमा एक्स आर। तो ये क्या है हमारे पास में I R one interval. और अगर लास्ट का लिखें तो ये कौन सा इंटरवल हो जाएगा, ये हो जाएगा अपना I N interval. और इसका मान, इसका मान है एक्स एन माइनस का वन और कोमा एक्स एन, ठीक है। और is equal to में आप बी भी लिख सकते हो, क्योंकि बी एक लास्ट पॉइंट है इस इंटरवल का, यानी कि ए से स्टार्ट हुआ, स्टार्टिंग पॉइंट हो गया, और बी हमारा क्या होगा, लास्ट पॉइंट हो गया। तो मेरे हिसाब से आप सभी को कंप्लीट समझ में आ गया होगा। मतलब ये तो क्या है कि मैंने संवर्त अंतराल को है वो पार्ट्स में डिवाइड करना आपको सिखा दिया है। अब ये जो पार्ट्स में डिवाइड करना मैंने आपको सिखाया है वो एक एल्जेब्रिक फॉर्म में सिखाया है, बीजगणितीय फॉर्म में सिखाया है, जिससे कि आपको और भी अच्छे तरीके से समझ में आए, ठीक है। तो मेरी बात सुनो, अब सारे मेरी बात सुनेंगे। क्या सुनेंगे कि अभी मैं इसको दोबारा वापस रिवाइज कर रहा हूँ, बिल्कुल दोबारा क्या कर रहा हूँ, इसका रिवाइज कर रहा हूँ। तो जो स्टूडेंट लेट जुड़े थे, ठीक है, जो स्टूडेंट लेट आए थे वो भी ध्यान से सुन लेंगे, और जिनको कुछ चीज़ समझ में नहीं आई थी वो भी ध्यान से सुन लेंगे। तो भैया हमारा जो टॉपिक है वो है संवृत अंतराल का विभाजन, आप सभी को दिख रहा होगा। अब संवृत अंतराल का मतलब क्या है, संवृत का मतलब क्लोज इंटरवल, मतलब ये बड़ा ब्रैकेट की बात कर रहे हैं अपन, आगे बात समझ में। उसका क्या करना है, अपन को विभाजन करना है, उसको पार्ट्स में तोड़ना है। तो हमारे पास में कोई आई इंटरवल है क्लोज ए बी और एफ एक्स है सतत है, कैसे है बताता हूँ अभी। अब क्या है कि मैं इसको डायरेक्ट अगर ऐसे समझाता तो फिर आपके थोड़े से पल्ला कम पड़ता ही है ना, मतलब आपके समझ में कम आता। लेकिन क्या हुआ कि मैंने एक एग्जाम्पल लिया कि हम जयपुर से लेकर दिल्ली तक एक एन एच हाईवे बना रहे हैं, नेशनल हाईवे बना रहे हैं। उसमें मैंने क्या करा कि भैया रोड बना रहे हैं, हाईवे बना रहे हैं। तो यहाँ पे क्या हुआ कि हमें रोड को जल्दी बनाना है, हाईवे को जल्दी बनाना है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, उसको पार्ट्स में डिवाइड करके अलग-अलग कंपनियों को उसका कॉन्ट्रैक्ट देना पड़ेगा। तो जैसे कि यहाँ से लेकर यहाँ तक जो पार्ट्स है, एक कंपनी को, फिर बी सी डी, इस प्रकार कंपनियों को नाम दे दिया और उनको कॉन्ट्रैक्ट दे दिया कि आप जल्दी जल्दी यहाँ का काम करवाइए, ठीक है। उसके बाद में सतत की कहानी तो ये है कि जब जयपुर से लेकर दिल्ली तक हाईवे बनेगा, नेशनल हाईवे, तो पूरा कंटिन्यूसली तो चलेगा, बीच में से ब्रेक थोड़ी होगा। हालांकि बीच में से अगर कोई कट निकलता है तो वो बात अलग है, लेकिन बीच में से टूटा थोड़ी है वो। भाई अगर कोई जैसे रास्ता वहाँ से निकलता है अलग दूसरा, तो वो एक एक कट थोड़ी हुआ, वहाँ से मार्ग तो जुड़ा हुआ है ना, तो बीच में से ब्रेक नहीं होना चाहिए बस। तो ब्रेक नहीं होता तो इसी प्रकार जो फंक्शन होगा वो कैसा होगा, कॉन्टीन्यूस होगा, सतत होगा।
ठीक है। और अपन यहाँ पर ऐसे भी कह सकते हैं जो फंक्शन होगा वो कैसा बाउंडेड भी कह सकते हैं, परिबद्ध, क्योंकि देखो क्लोज इंटरवल की बात कर रहे हैं ए से बी में तो बाउंडेड भी होगा। तो अपन आगे जाके इन चीज़ों को और अच्छे तरीके से पढ़ेंगे। तो मेरे हिसाब से एग्जाम्पल समझ में आ गया। फिर उसके बाद हम क्या करा कि भाई देखो हमें टॉपिक को क्लियर करना है। टॉपिक क्या है, संवृत अंतराल का विभाजन। तो भैया मैथमेटिकल सॉरी अपन एल्जेब्रिक फॉर्म में इसको डिवाइड करेंगे, है कि नहीं, एग्जाम्पल से समझ लिया। अब एल्जेब्रिक फॉर्म में इसको डिवाइड करते हैं। तो मैंने क्या देखा कि मैंने ए और बी, यहाँ से ए वन इसको नाम दिया है, हालांकि ए और बी क्या है हमारे पास में क्लोज इंटरवल, इसके बीच में टर्म है, यानी कि वही अपने एक नेशनल हाईवे मान लेते हैं। उसके बाद में क्या है कि मैंने इसके अंदर टर्म्स को डिवाइड कर दिया, X one, X two, X three, X R minus का वन, एक्स आर और एक्स एन माइनस का वन। और देखो ये चीज़ें हैं ना, ये सब रीमान ने बताई थी। हालांकि कई चीज़ें होती हैं जो केवल साइंटिस्ट जानता है कि क्यों दिए, लेकिन फिर भी मैं आपको पूरी कोशिश कर रहा हूँ समझाने की। आगे बात समझ में। अब इतना मैंने बताया आपको कि इसको मैंने पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, X one, X two, X three इन पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, और लास्ट में एक्स एन का मान कितना है, इज इक्वल टू में कितना है, बी है। अब उसके बाद मैंने आपसे एक बात और कही कि जो इनका बीच का इंटरवल रहेगा एच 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 एच, ये क्या है, बिल्कुल सेम रहेगा। जो इनका बीच का इंटरवल रहेगा बिल्कुल सेम रहेगा, और ये कैसे रहेंगे, कंटिन्यूस रहेंगे, सतत रहेंगे, आपस में जुड़े हुए रहेंगे। उसके बाद मैंने कहा कि जो ये आई है वो क्या है, एक अंतराल है। ये क्या है, आई है, ये एक अंतराल है, लेकिन मैंने I one, I two, I three में I R I N में डिवाइड किया है, ये क्या है, इसके उप अंतराल हैं। तो इस चीज़ को आप लिख लेना कि यहाँ पे हमारे पास में जो I one comma I two comma I N I R, ये क्या है हमारे पास में, ये है उप अंतराल। उप अंतराल हैं। उप अंतराल क्यों हैं, उप अंतराल इसीलिए हैं क्योंकि आप देख सकते हो कि आई एक टोटल अंतराल है, पूरा बड़ा अंतराल है, लेकिन मैंने आई को पार्ट्स में डिवाइड किया I one, I two, I three में, तो वो क्या हुआ, छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, तो वो उप अंतराल हुआ या नहीं हुआ, बिल्कुल सही बात है। तो उसके बाद मैंने क्या करा, कुछ नहीं किया, सिंपल सा काम किया है कि यहाँ से लेकर यहाँ तक को मैंने I one नाम दिया, फिर वो जो कंटिन्यूस है इसीलिए यहाँ से एक्स वन से स्टार्ट होगा, एक्स टू तक आई टू हो गया। उसी प्रकार अपन आगे बढ़ते चलेंगे। तो यहाँ पे मैंने क्या करा, पहले तो उनको डिवाइड कर दिया पार्ट्स में इस प्रकार, और उसके बाद में फिर मैंने इनको उपअंतराल में भी यहाँ पे लिख दिया आराम से। तो अपन को काम है वो अधिकतर इससे पड़ेगा, लेकिन ये भी काम तो आएंगे, ऐसी कोई बात नहीं है, ठीक है। तो मेरे हिसाब से अपन ने पार्ट्स में डिवाइड किया है वो मेरे हिसाब से सभी को अल्टीमेट तरीके से समझ में आ गया होगा। पहला टॉपिक था अपना अंतराल का, संवृत अंतराल का विभाजन। तो विभाजन आप सभी को मेरे हिसाब से क्लियर हो गया होगा। अब अगला टॉपिक पढ़ते हैं छोटा सा। अगला टॉपिक का नाम है अंतराल की लंबाई। अंतराल की जो लंबाई होगी वो इसी से क्या होगी, जुड़ी हुई होगी। आगे बात समझ में, तो इसको ध्यान से समझना। इस डायग्राम को आपके दिमाग में फीड कर लो, आप इस डायग्राम को आप अपने दिमाग में फीड कर लीजिए। आगे बात समझ में, तो आगे चलें अपन। तो अगला टॉपिक अपन लेते हैं छोटा सा, बाकी हालांकि अपन क्लास ज़्यादा लंबी करेंगे नहीं, लेकिन हो जाएगी, क्या है आप समझने में टाइम तो लगता ही है। तो आगे चलते हैं फटाफट।
अब अपना अगला टॉपिक है अंतराल की लंबाई। अंतराल की जो लंबाई है उसको अपन डिनोट करते हैं किससे, डेल से डिनोट करते हैं। तो आप इसको ब्रैकेट में यहाँ पे लिख लीजिए, इसको अपन डिनोट करते हैं डेल से। अब अभी जो अपन ने एग्जाम्पल समझा था उसी से अपन इसको समझते हैं, देखना ध्यान से। लेंथ ऑफ इंटरवल अपन कह सकते हैं इसको इंग्लिश में, अंतराल की लंबाई। तो यहाँ पे ध्यान से समझना कि जैसे हमारे पास में I one, अभी हमारे पास में एक सब इंटरवल था, उप अंतराल था, तो ये कहाँ से कहाँ तक था आपको मेरे हिसाब से पूरा याद होगा। कहाँ से था, एक्स नॉट यानी कि ए वन से स्टार्ट था और कहाँ तक था, एक्स वन तक था, कोई दिक्कत नहीं था, ठीक है। उसी प्रकार यहाँ पे जो आई टू था, आई टू था हमारे पास में एक्स वन से स्टार्ट था और कहाँ तक था, एक्स, एक्स टू तक। और यहाँ पे जो I three था वो कहाँ तक, एक्स टू से लेकर एक्स थ्री तक था। उसी प्रकार अपन आगे चलते हैं, आगे चलें तो हमारे पास जो I R है वो कहाँ तक था, मतलब एक्स आर माइनस का वन से लेकर एक्स are तक था। उसी प्रकार आगे चलें थोड़ा सा तो यहाँ पे अपन पहुँचेंगे I N तक, तो ये कहाँ तक था, एक्स एन माइनस का वन से लेकर एक्स एन तक। तो ये हमारे पास में क्या है बताओ, ये हमारे पास में है इंटरवल, मतलब सब इंटरवल थे ये। लेकिन अपन को क्या निकालने हैं, लेंथ ऑफ इंटरवल, अंतराल की लंबाई अपन को निकालनी है। तो इज इक्वल टू में यहाँ पे लिखते हैं अपन भैया, अपन को क्या निकालनी है, इंटरवल की लंबाई, यानी कि लंबाई ऑफ I one, ठीक है, लेंथ ऑफ I to और लेंथ ऑफ I three, ठीक है, और यहाँ पे लेंथ ऑफ I R अपन कह सकते हैं इसको, और लेंथ ऑफ कह सकते हैं I N. यानी कि ये मैंने क्या लिखा है यहाँ पे, ये मैंने लिख दिया length of I one, I two, I three, यानी कि अपन को क्या करना है, इसकी लंबाई का मान ज्ञात करना है। तो कैसे करेंगे बताओ। अब जैसे एक बात मुझे बताइए आप, इसको भी मैं एक कॉन्सेप्ट के माध्यम से समझाऊंगा आपको कि जैसे मान लीजिए आपको लंबाई निकालनी है तो क्या करोगे। देखो मेरी बात सुनो, जैसे क्या एग्जाम्पल आपको देता हूँ मैं कि जैसे कि अपने पास एक नेशनल हाईवे है, वही एग्जाम्पल अपना है छोटा सा, जयपुर से लेकर दिल्ली तक का। तो ये हमारे पास में जयपुर है, ठीक है, और ये हमारे पास में क्या है, ये हमारे पास में है दिल्ली। अब यहाँ पे दिल्ली से लेकर बीच में मान लो दौसा पड़ता है, तो दौसा मतलब जयपुर से लेकर दिल्ली तक का जो सफ़र है मान लो 400 किलोमीटर का है, ठीक है, और यहाँ से लेकर यहाँ तक का जो सफ़र है वो लगभग कितना है, 300 किलोमीटर का है। तो अब मुझे आप बताइए, ये दिल्ली से लेकर दौसा की जो लेंथ है वो आपको पता है, दिल्ली से लेकर दौसा तक की लेंथ आपको पता है, और दिल्ली से लेकर जयपुर तक की लेंथ भी आपको पता है।
ठीक है। फिर आप दौसा से लेकर जयपुर तक की लेंथ को कैसे फाइंड करोगे? तो सर ये क्या पूछ रहे हो, सिंपल सी बात है, 400 में से हम 300 को माइनस कर देंगे। तो यानी कि क्या करा कि जो मैक्सिमम था उसमें से अपन ने मिनिमम को माइनस करा, 400 में से 300 को माइनस करा तो हमारे पास में 100 निकल के आ गया, यानी कि जयपुर से और दौसा की डिस्टेंस कितनी आ गई, 100 आ गई। तो भाई आप सोचने की भी आवश्यकता नहीं पड़नी चाहिए आपको। जो I L one मतलब यानी लेंथ ऑफ I one निकलेगा वो क्या निकलेगा हमारे पास में, एक्स वन माइनस का एक्स नॉट, और इसको आप नाम दो डेल, और डेल में कौन सा, डेल वन, क्योंकि यहाँ पर हमारे पास I one है तो ये भी डेल वन हो जाएगा। उसी प्रकार जैसे अपन बात करते हैं यहाँ पे सेकंड की, तो देखो एक्स टू माइनस का एक्स वन, और ये कॉन्सेप्ट मेरे हिसाब से इस एग्जाम्पल के माध्यम से आपके अल्टीमेट समझ में आ गया होगा, आ गया समझ में। उसके बाद में यहाँ पे देखते हैं अपन, तो ये हो जाएगा अपना एक्स थ्री माइनस का एक्स टू हो जाएगा, इसको नाम दे दो आप डेल टू, इसको नाम दे दो आप डेल थ्री नाम दे दो। उसके बाद में यहाँ पे आप देख लो कि आई, तो ये हमारे पास में था, तो इसको यहाँ पे आई एक्स आर लिखो यहाँ पे, तो एक्स आर माइनस का एक्स आर माइनस का वन, ठीक है, is equal to में वही डेल आर. और उसके आगे फिर अपन आगे चलें तो यहाँ पे क्या जाएगा हमारे पास में एक्स एन माइनस का एक्स एन माइनस का वन, यानी कि मैक्सिमम माइनस का मिनिमम करोगे तो आपको क्या निकल के आएगी यहाँ पे, आपके पास में निकल के आ जाएगी लेंथ ऑफ इंटरवल। आगे बात में अंतराल की लंबाई। तो अपन ने दो टॉपिक पढ़े, एक तो हमने संवृत अंतराल को डिवाइड कर दिया, उसके बाद में अंतराल की लंबाई को निकाल लिया, और लंबाई निकालने के लिए ये एग्जाम्पल आपके लिए मेरे हिसाब से बेस्ट एग्जाम्पल है। आगे बात समझ में, अब ये आपको समझ में आ गया। उसके बाद में एक छोटा सा टॉपिक और है आज के लिए, बस उसके बाद में अपन कल की क्लास में ही पढ़ेंगे। तो आज की क्लास का एक लास्ट टॉपिक अपन एक छोटा सा पढ़ लेते हैं, जिसको बोलते हैं विभाजन का मानक। ये मतलब एक नंबर में आपसे ये डेफिनेशन पूछा जा सकता है, बाकी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं, आप सभी ने पढ़ा भी होगा, ऐसी कोई बात नहीं है। तो ये क्या है विभाजन, हालांकि कॉलेज में नहीं बताया होगा आपको ये विभाजन का मानक, विभाजन का मानक इसको अपन बोलते हैं इंग्लिश में नॉर्म ऑफ पार्टीशन। तो मैं लिख देता हूँ एक बार, नॉर्म ऑफ पार्टीशन, ठीक है। हिंदी में एक नाम से और बोलते हैं इसको जलाक्षी, क्या बोलते हैं, जलाक्षी बोलते हैं इसको, ठीक है। तो ये क्या है, एक छोटा सा टॉपिक है, मात्र एक मिनट का टॉपिक है। तो ये दिया हुआ है, हालांकि एग्जाम में आपसे मान लो पूछ ले, जलाक्षी के नाम से पूछ ले या तो आपसे, या फिर आपसे विभाजक, विभाजक का मानक, या फिर नॉर्म, नॉर्म ऑफ पार्टीशन पूछ ले आपसे, मतलब नॉर्म पूछ ले आपसे। तो जैसे कि अपन बात करते हैं, इसका कोई प्रूफ नहीं है, इसका कोई कुछ नहीं है, इसका एक सीधा सा फॉर्मूला दिया हुआ है और वो अपन तुरंत लिख देते हैं यहाँ पे बिना किसी देरी के। तो इसका फॉर्मूला है वो है इस प्रकार डबल मॉडुलस अपन कह सकते हैं इसको, हालांकि इसको अपन बोलते हैं नॉर्म, विभाजक का मानक का एक, एक पर्सनल साइन अपन इसको कह सकते हैं, ठीक है। इज इक्वल टू में हमारे पास में है मैक्सिमम, क्या हमारे पास में मैक्सिमम, और ब्रैकेट में लिखते हैं अपन डेल आर, डेल आर, और यहाँ पे आर का जो मान है वो one two three dot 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 N तक। इससे क्या समझा आपने? इससे आपको ये समझ में आ गया होगा कि हमारे पास में जो विभाजक का मानक है, नॉर्म है, यहाँ पे आप इसको देख सकते हो क्या है हमारे पास में, आ, ये अपन बात सकते हैं पी का मानक, ठीक है, विभाजक का मानक यानी कि पी हमारे पास क्या है, विभाजक है, तो पी का मानक अपन इसको कह सकते हैं। तो पी का मानक क्या हुआ यहाँ पे, पी का मानक यही हुआ कि जो मैक्सिमम लेंथ होगी हमारे पास में, तो मैंने क्या कहा कि जो पी का मानक है वो क्या है, जो लेंथ एलिमेंट है हमारे पास में डेल, उसका क्या मैक्सिमम होना चाहिए। मतलब यहाँ पे क्या है कि जो मैक्सिमम लेंथ होगी वही हमारे पास में नॉर्म ऑफ पार्टीशन होगी, जलाक्षी होगी या विभाजक का मानक होगी। जैसे कि मैं बात करता हूँ, जैसे हमारे पास में यहाँ पे अपन एक एग्जाम्पल लिया था अपन ने, तो जैसे जयपुर है हमारे पास, जयपुर और दिल्ली है, जयपुर से दिल्ली है, जैसे मैंने यहाँ पे जयपुर से बस्सी, कानोता, इधर काफ़ी सारे क्या पड़ते हैं, छोटे छोटे स्थान पड़ते हैं, तो यहाँ पे उनके बीच में मैंने उनको पार्टीशन में डिवाइड कर दिया, क्या कर दिया, पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। तो जो उन पार्ट्स में अगर बात करते हैं, उन पार्ट्स में सबसे ज़्यादा जिसकी लेंथ होगी, सबसे ज़्यादा जिसकी लेंथ होगी वही हमारे पास में क्या होगा, विभाजक का मान होगा, जलाक्षी होगी। आगे बात समझ में, तो यही है इसका छोटा सा टॉपिक है, बस यही है और कुछ नहीं है। इसको आप इस प्रकार डिनोट करोगे तो करोगे, इसमें कुछ अपन नहीं कर सकते, कुछ भी नहीं कर सकते अपन, ठीक है। तो विभाजक का मानक नॉर्म ऑफ पार्टीशन मेरे हिसाब से आपको समझ में आ गया होगा कि इसको अपन इस प्रकार डबल मॉडल से इसको डिनोट करते हैं। Maximum of del R, del R का मतलब क्या है हमारे पास में है, तो बस ये अपना लास्ट टॉपिक है आज के लिए, और कल अपन डिस्कस करेंगे, कल अपन डिस्कस करेंगे अगला टॉपिक जिसका नाम है डार्बैक सम, डार्बू योग, ठीक है। तो आज के लिए सब इतना ही पढ़ेंगे और अगली क्लास में अपन डिस्कस करेंगे डार्बू योग, डार्बैक सम। तो मैंने कहा दो तीन दिन अपन कह सकते हैं कि इसकी एक नॉर्मल बेसिक क्लास चलेगी, चैप्टर नंबर, चैप्टर तो नहीं कहेंगे, यूनिट, आप इसको unit number four Riemann integration इसका नाम है, ठीक है। तो आज के लिए सब इतना ही पढ़ेंगे, अगली क्लास में डिस्कस करेंगे अपन नेक्स्ट टॉपिक, ठीक है। तो वीडियो को शेयर वेयर कियो यार, लाइक वाइक कर दिया करो इसको, और ज़्यादा से ज़्यादा लाइव कनेक्ट हो जाओ, क्योंकि रियल की जो फोर्थ यूनिट है वो सबसे ज़्यादा हार्ड है, नहीं कह सकते क्योंकि realanalysis हार्ड कह सकते हैं, फोर्थ यूनिट को हार्ड नहीं कह सकते आप, क्योंकि ज़्यादा सिंपल, ज़्यादा हार्ड नहीं है, सिंपल ये क्योंकि इसमें थ्योरम्स हैं वो बहुत कम हैं और आ, जो क्वेश्चंस का पार्ट है वो अधिक है और यहाँ से फिक्स क्वेश्चन आते हैं।